Hello students, welcome back to physics class. Students, आज हम बीएससी फर्स्ट ईयर का यूनिट सेकेंड Paper-1 कर रहे हैं। तो बच्चे, लास्ट क्लास के अंदर हमने कितना कर लिया था, हमने TORQUE तक कर लिया था, राइट। TORQUE का हमने कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के अंदर कैलकुलेट करने वाला भी कर लिया था, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम कार्टेशियन कोऑर्डिनेट तो हमने TORQUE कर लिया था, अब Polar Coordinates में करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा जो TORQUE का टॉपिक दिया हुआ है वो रोटेशन के उसमें भी है, तो ये पेपर में कैसे भी पूछ सकता है, ठीक है। अगर ज़्यादा मार्क्स का है तो आप दोनों के करके दिखा देना, अगर थोड़े से उसमें है तो सिंपल प्लस में कार्टेशियन वाला जो है आपका वो करके दिखा देना, ठीक है। तो पेपर में क्योंकि ये भी बोल सकता हूँ उन्होंने खाली TORQUE दिया है, तो TORQUE के दोनों एक्सप्रेशंस आपको पता होने चाहिए आपको, आ, किसके अंदर, पोलर में भी और कार्टेशियन में भी। अब हम किसके करने जा रहे हैं, अब हम करने जा रहे हैं Polar Coordinates में, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर हमारा रहेगा ANGULAR MOMENTUM in term of the, आपका किसमें, Polar Coordinate में, ठीक है। तो अब आप हेडिंग डाल लीजिए TORQUE in term of the polar coordinate, ठीक है। हेडिंग डाल लीजिए TORQUE in terms of polar coordinates, ठीक है। TORQUE किसकी फॉर्म में बताना है आपको, Polar Coordinate की फॉर्म में बताना है, ठीक है। अगर Polar Coordinate की फॉर्म में बताना है तो इसका मतलब हमें एंगल का कुछ ना कुछ तो रोटेशन उसमें करवाना पड़ेगा, ठीक है। और पोलर के अंदर क्या होता है आपका साइन थीटा जैसे जो भी हमारे पास एक्स और वाई जो हमने दे रखा उसको भी हमने और फॉर्म के अंदर लेना पड़ेगा, ठीक है। तो और फॉर्म जैसे थोड़ा बहुत हम एक्स और वाई को तो ले ही रहे थे, एक्स और वाई का तो हमने लिया ही था, लेकिन वो कार्टेशियन के उसमें करके लिया था। एफ एक्स और एफ वाई का तो आपने रिजॉल्वमेंट किया ही नहीं। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, एफ एक्स और एफ वाई का भी क्या करना पड़ेगा, एंगल के उसमें लेना पड़ेगा, रिजॉल्वमेंट करना पड़ेगा किसी न किसी एंगल से, ठीक है। जो लाइन ऑफ एक्शन जिसके थ्रू वो रोटेट कर रहे थे वो लेना पड़ेगा। अगर ऐसा कर रहे हैं तो दोनों के दोनों कोऑर्डिनेट क्योंकि हमारे रिवॉल्व कर रहे हैं, वो कर रहे हैं एंगल से पर्टिकुलर, तो वो हमारे पास क्या दे जाएगा, आपका Polar Coordinate दे जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए हम वही कंसिडर करेंगे जैसा हमने पहले किया था, क्या कि हम क्या कर रहे हैं, पार्टिकल जिसका मास एम है उसको रोटेट करवाएँगे एक्स वाई प्लेन में। अगर एक्स वाई प्लेन में करवा रहे हैं तो हमें एक एक्स वाई प्लेन लेना भी तो पड़ेगा।
ये मेरे पास एक्स हो गया, ये मेरे पास वाई हो गया, ये मेरे पास ओरिजिन हो गया, ठीक है। मैं इससे क्या कर लेती हूँ, मैं एक काम करती हूँ, मैं एक पर्टिकुलर ओ ओरिजिन से एक्स एक्सिस के थ्रू जो थीटा एंगल मेक कर रहा है उस पॉइंट के उस पर क्या करवाती हूँ, फोर्स अप्लाई कर देंगे और उसको क्या करवा देंगे, रोटेट करवा देंगे, ठीक है। तो अगर इस तरीके से कर रहे हैं तो हमने क्या किया, एक पार्टिकल लिया यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे एक पार्टिकल लिया जो एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, थीटा एंगल बना रहा है, ठीक है, और उसको क्या करवा रहे हैं हम, रोटेट करवा रहे हैं, ठीक है। तो अगर रोटेट करवा रहे हैं तो इसका मतलब ये मेरे पास एंगल जो ये जा रहा था, ठीक है, ये मेरे पास कितना आ रहा है आपका परपेंडिकुलर इसे, लेकिन मैं इसको रोटेट करवाना चाह रही हूँ, रोटेट करवाना चाह रही हूँ तो इसको मैंने इस तरीके से जेड एक्सिस के अंदर रोटेट करवा दिया, ठीक है। तो अगर ऐसे रोटेट करवाया है तो ये एंगल मेरे पास कितना हो जाएगा आपका, अल्फा हो जाएगा, ठीक है। ये एंगल कितना हो गया, अल्फा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये जो एंगल जा रहा है इसका परपेंडिकुलर बनाऊंगी तो ये हो जाएगा, ठीक है। तो जितना ये एंगल है मेरे पास फाई, उतना ही मेरे पास क्या होएगा, यहाँ से ये जो एंगल्स मेरे ये जो बन रहा है ना ये भी इतना ही होएगा। क्यों? क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल के अकॉर्डिंग ये दोनों इक्वल है और कॉरस्पॉन्डिंग एंगल के अकॉर्डिंग ये दोनों इक्वल हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे अगर मैं ये जैसे आपकी ये वाली एक्सिस थी ना, इसको ऐसे बना रही हूँ, वाई वाली, वाई कंपोनेंट को सीधा बनाना, ऐसे ऐसे है ये वाई कंपोनेंट, ऐसे लगाना, ठीक है। तो ये थोड़ी सी मेरी लाइन थोड़ी टेढ़ी हो गई है, आप इसको बनाते टाइम इसको सीधा बनाना। इसका मतलब अगर ये पूरा एंगल अल्फा है तो ये भी एंगल कितना हो गया, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से अल्फा हो गया, ठीक है। इसको मैं क्या मान रही हूँ, फाइव मान रही हूँ, तो वर्टिकली अपोजिट एंगल से ये भी कितना हो गया बेटा, फाइव हो गया, ठीक है। तो ये फाइव एंगल हो गया। तो हमने क्या किया, ये जो मेरी लाइन आ रही थी ना एफ वाली, ठीक है, जिससे फोर्स से मैंने क्या किया उसको वो किया था, रोटेट करवाया था, फोर्स जो मेरा रोटेट किया है वो मेरे पास क्या करा, इसके ऊपर मैं क्या कर रही हूँ, इसको नीचे बढ़ा के उसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, ठीक है। तो ये मैंने क्या कर दिया, परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब ये कहता है कि अगर मैंने इसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ किया तो ये मेरी एक्स एक्सिस थी, तो ये मेरे पास कितना हो गया, एक्स हो गया, ये मेरे पास कितना हो गया, आर हो गया, ठीक है। तो मैं इस एक्स की वैल्यू को क्या लिख सकती हूँ कि यहाँ ये थीटा है, इसका मतलब क्या हुआ कि बेस अपॉन में हाइपोटेन्यूज किसके इक्वल हो गया, कॉस थीटा। तो एक्स को क्या लिख सकती हूँ मैं यहाँ पे, आर कॉस थीटा की फॉर्म में लिख सकती हूँ, ठीक है। अब क्योंकि फोर्स ये था तो फोर्स ये था, ये अल्फा एंगल है, इसका मतलब क्या हुआ, ये मैं अब जैसे आपको ये पता है ना कि यहाँ पे जैसे ऐसे लिखा, ये हमारे पास थीटा, तो ये एंगल कौन सी होगी, कॉस ऑफ थीटा हो गया, और ये कितना हो गया मेरा साइन ऑफ थीटा हो गया। अब ये एंगल है तो इसका मतलब इस डायरेक्शन में मेरे पास क्या हो गया, एफ कॉस ऑफ अल्फा, यानी कि ये एक्स का कंपोनेंट बता गया, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, एफ साइन ऑफ अल्फा, यानी कि ये क्या बता रहा है, वाई का कंपोनेंट बता रहा है। तो यानी कि मैंने एफ को भी रिजॉल्व कर लिया एफ एक्स और एफ वाई में, क्यों, क्योंकि मेरे पास आर और वो तो हो ही रहे थे एंगल की फॉर्म में, अब यहाँ पे मैंने ये भी किसकी फॉर्म में, इन्हीं की फॉर्म में कर दिया, तभी मैं क्या निकाल पाऊंगी, Polar Coordinate की फॉर्म में इसको पहले लेके फिर इसका TORQUE का फॉर्मूला कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो वो कर पाऊंगी इजीली। अब यहाँ पे देखो ये कितना हो जाएगा, जो स्टेटमेंट जैसे पहले वहाँ पे लिखा था तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पे भी लिखेंगे। क्या लिखेंगे, consider a particle of mass m rotates in xy plane about origin O। वही किया है, एक पार्टिकल लिया है जो कि मास उस पर m था, वो रोटेट कर रहा है एक्स वाई प्लेन के अंदर O से, ठीक है, जो कि थीटा एंगल बना रहा होगा एक्स एक्सिस के थ्रू, ठीक है, और वो कितने पोजीशन वेक्टर से, आर वेक्टर से। तो ये भी लिखना है हमें, तो लिखे the position vector of particle r vector makes angle theta with x-axis at origin O. The force F vector is applied on particle and its line of action. कितना आपने लाइन ऑफ एक्शन का कितना एंगल बना रखा है, अल्फा, ठीक है। तो line of action making angle alpha with x axis and F makes angle phi. F कितना कर रहा है, फाई एंगल बना रहा है, that is angle between R and F vector is phi is equal to R minus theta, ठीक है। ये एंगल कितना हो जाएगा, आर माइनस में थीटा करके हम इसको बता सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो इस साइड का एंगल होता है वो इन दोनों का सम होता है, ठीक है। जो एक्सटर्नल एंगल होता है वो अपोजिट साइड्स के, जो इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये जो साइड आ रही है उन दोनों का सम होता है। इसका मतलब थीटा प्लस फाई किसके इक्वल है, अल्फा के इक्वल है। तो फाई किसके इक्वल हो जाएगा, थीटा अल्फा माइनस थीटा के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो phi is equal to alpha minus theta. Triangle की प्रॉपर्टी पता है ना, भाई ये ट्रायंगल है, ठीक है, इसका ये आउटसाइडर एंगल है, ठीक है, एक ही एंगल है, ये एंगल है, तो ट्रायंगल की प्रॉपर्टी होती है कि अल्फा इज इक्वल टू किसके, अगर ये मान लो थीटा है, ये थीटा वन और ये थीटा टू है, तो अल्फा किसके इक्वल आएगा, theta one plus theta two. इसी से ही मैंने क्या किया है, ये वाला सॉल्व कर दिया, यहाँ पे ये लिख दिया, ठीक है। अब आपको ये पता चल गया कि एक्स तो आर कॉस थीटा था ही, वाई की वैल्यू कितनी थी, आर साइन थीटा थी, ठीक है। तो अगर y की उसमें f का कंपोनेंट लेके चलते हैं तो एफ एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, f cos of alpha, और y एफ वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, f साइन ऑफ अल्फा के इक्वल आ जाएगा। तो जो आपने TORQUE निकाला था वो किसके इक्वल था, एक्स एफ वाई माइनस में वाई एफ एक्स के इक्वल था, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखोगे कि the force applied on particle exerts torque such like this, ठीक है। And now we have to put all these value in this equation, ठीक है। Then we have torque is equal to x is nothing but r cos theta multiply fy is f sin of alpha minus y r sin theta, fx is f cos of alpha, ठीक है। आर दोनों में से कॉमन आ सकता है, एफ भी दोनों में से कॉमन आ सकता है, आर और एफ को कॉमन कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे कितना बनेगा, sine alpha cos of theta minus में यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका cos alpha sine of theta. इसका मतलब क्या है, sine A cos B minus में cos A sine B, that means sine A minus B का फॉर्मूला है, ठीक है। तो टो इज इक्वल टू किसके इक्वल हो जाएगा, R F sine of alpha minus में कितना हो जाएगा आपका, थीटा हो जाएगा, sine this cos theta, sorry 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 sorry, ठीक है, कॉस थीटा इसके इक्वल हो जाएगा और आ, alpha minus theta is phi, ठीक है। तो हमारे पास TORQUE किसके इक्वल हो जाएगा, आर एफ साइन फाई के इक्वल आ जाएगा। क्रॉस में करके लिख सकते हैं क्योंकि कॉस डॉट प्रोडक्ट दिखाता है, साइन क्रॉस प्रोडक्ट दिखाता है। ये कितना हो जाएगा, आर क्रॉस में एफ के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब हमारे पास TORQUE का ये वाला फॉर्मूला निकल चुका है। और सेम जो आपने वहाँ पे ऊपर TORQUE की सारी स्टेटमेंट्स लिखी थी कि TORQUE मिनिमम कब होएगा और आपका वो कब होएगा, मैक्सिमम कब होएगा, आप वो वाली चीज़ भी यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। तो बता दें उसको रोटेशन के केस के अंदर, तो बता देते हैं, ठीक है। तो आप लिखिए केस वन की TORQUE हमारे पास मैक्सिमम होगा, torque due to force is maximum when R is maximum. ठीक है, जैसे कोई भी हमें क्या करना है, स्क्रू आपको वो कर, खोलना है तो हम वो जो हम पेचकस वगैरह लेके चलते हैं वो बड़े उसका लेके चलते हैं, तब इजीली खोल सकते हैं। ठीक है, ऐसे ही अगर आपको गेट खोलना है तो गेट आप बिल्कुल उसके पास में खड़े होके खोल सकते हो? नहीं, आपको थोड़ा सा दूर वो करना पड़ेगा तब आप उसको खोल पाओगे। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, जैसे आपने कोई भी, जैसे कोई भी आपने क्या लेके रखा है, डोर ले रखा है, ठीक है, आप उसके एज के ऊपर जैसे फोर्स लगाते हो, ठीक है, तो उसका ईजीली हो जाता है उसके ऊपर। ठीक है, और अगर बिल्कुल वहीं पे कोने में खड़े होके उसको ऐसे धकेल लो, देखो एक हमारे पास ये है, ठीक है, ये हमारे पास है, अगर हम यहाँ से खड़े होके इसको आगे पीछे करेंगे तो, तो इजीली हमारे पास हो जाएगा, लेकिन मैं यहाँ पे खड़े होके यूँ धक्का मारूँगी इसको तो कितना जोर लगाना पड़ेगा इसको खोलने और बंद करने में, है ना। तो ये यही बता रहा है, आर पे डिपेंड कर गया, आर ये यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जितना ज़्यादा होगा TORQUE उतना ही हमारा मैक्सिमम, मतलब जैसे रोटेशन उसकी उतनी ही ज़्यादा हम कर सकते हैं, फोर्स उतना ही कम करना पड़ेगा। ठीक है, तो यानी कि क्या किस किस के अंदर इसकी एप्लीकेशन हो सकती है, to unscrew a nut fitted tightly to a bolt, a wrench with a long arm is required. ठीक है, सेकंड कौन सा ले सकते हैं इसके अंदर, वही डोर वाला। ठीक है, तो टू क्लोज और open a door easily by applying force at the edge of the door. ठीक है, केस टू क्या हो सकता है, केस टू के अंदर हम वही बता, बता सकते हैं, फाइव को मैंने नाइन्टी कर दिया, फाइव नाइन्टी कर दिया तो TORQUE हमारे पास मैक्सिमम यानी कि आर एफ हमारे पास ये हो जाएगा, ये हमारे पास मैक्सिमम तो ये भी हमारे पास यही आ जाएगा। ठीक है, तो TORQUE इस केस में क्या आएगा, मैक्सिमम ही मिलेगा। एफ किसके इक्वल होता है, एम ए के इक्वल होता है। ठीक है, तो हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, आर एम ए, और अल्फा की फॉर्म में यानी कि सर्कुलर मोशन में। ठीक है, कैसे लिख सकते हैं, हमें पता है ए इज इक्वल टू किसके, आर अल्फा के इक्वल होता है, तो आर का स्क्वायर हो जाएगा, तो एम आर का स्क्वायर अल्फा। ठीक है, किसके इसमें, in circular motion, circular motion के अंदर हमारे पास ये वाली चीज आ जाएगी। ठीक है, केस थर्ड, केस थर्ड क्या बोल सकते हैं हम इसमें, फाई की वैल्यू को ज़ीरो या फिर 180 कर दो। सबको पता है TORQUE हमारे पास क्या आ जाएगा, मिनिमम आ जाएगा और जीरो के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। अगर रेक्टेंगुलर कंपोनेंट ले रहे हो तो आपको पता है कि वो हमारा रिजॉल्व हो जाएगा, तो बार बार उसको क्या बताना है ना, तो आप ये सारी चीज़ें कर सकते हो। तो यहाँ तक हमारे पास इसको फिनिश कर लीजिएगा। आज का लेक्चर ये कंप्लीट होता है। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम क्या करेंगे, अपना MOMENTUM का करेंगे, ठीक है। MOMENTUM का अच्छा आप नहीं कर लोगे, करने की कोशिश कर लेना भाई, ठीक है। MOMENTUM का आप ही करने की कोशिश कर लेना। जस्ट क्या करना है, फिगर मैं बता देती हूँ, बिल्कुल इजीली कर लोगे, ठीक है। इसी में इंक्लूड कर रही हूँ मैं MOMENTUM का। जैसे आपने यहाँ पे क्या बताया है, ये TORQUE का बताया ना, ये फोर्स हमारे पास रिजोल्व हो गया। ऐसे ही आप यहाँ पे ना पी कर देना, पी रिजोल्व हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा आपका पी कॉस ऑफ अल्फा, ये कितना हो जाएगा आपका पी साइन ऑफ अल्फा आ जाएगा। फिर यहाँ पे इसने अपना TORQUE का ये वाला फॉर्मूला यूज़ किया है, आपको MOMENTUM का फॉर्मूला पता है कितना होता है MOMENTUM का, जो वो सॉरी ANGULAR MOMENTUM का कितना होता है आपका एक्स पी वाई माइनस में कितना होता है वाई पी एक्स होता है, ठीक है। पी एक्स और पी वाई दोनों की वैल्यू आपको यहाँ पे पता है, एक्स और वाई की भी पता है, यहाँ पे पुट कर देना, ठीक है। जैसे ही पुट करोगे ना तो ऐसे ही एंगल सारे सेम रहने ही है, ठीक है। एंगल में कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई भी चेंजमेंट नहीं आएगी। जस्ट ये जो फोर्स लिया है ना, इसकी जगह क्या कर देना, लीनियर MOMENTUM कर देना। तो लीनियर MOMENTUM यानी कि पी, पी का रिजॉल्वमेंट हो जाएगा P cos alpha, P X कितना हो जाएगा P cos alpha, P Y कितना हो जाएगा पी साइन अल्फा हो जाएगा। फिर एल की वैल्यू हमारे पास ये होती है, एक्स तो वही रहेगा आर कॉस थीटा, ठीक है, सारी चीज़ सेम है। ये आर एक्स कितना हो जाएगा आर कॉस थीटा, वाई कितना हो जाएगा R sine theta, P Y कितना हो जाएगा पी हमारे पास साइन अल्फा, और ये कितना हो जाएगा पी कॉस अल्फा। तो माइनस तो आएगा ही, तो इसका मतलब ये टर्म तो यही रहेगा। यहाँ पे एफ की जगह कितना आ जाएगा पी, तो L is equal to R P sine theta alpha minus theta. यहाँ पे कितना हो जाएगा ये अगेन फाइव हो जाएगा, तो इसका मतलब कि, किसके इक्वल आ जाएगा result, L is equal to आपके किसके इक्वल हो जाएगा R P sine of phi के इक्वल। तो इसको मैं क्या लिख सकती हूँ, L vector is equal to R cross में पी की तरह इस तरीके से हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये किसकी, यहाँ पे मत लगाना, यहाँ लगाना, ठीक है, क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट में यानी कि वेक्टर फॉर्म में इस तरीके से दिखा रहे हैं, तो यहाँ पे लगाओगे आप, ठीक है। तो एल वेक्टर किसके इक्वल हो जाएगा आर क्रॉस में पी वेक्टर। इसका मतलब मैंने आपका यहाँ पे क्या करवा दिया, ये टॉपिक भी यानी कि आपका momentum in the angular momentum in the polar coordinate भी इसी जैसे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक आप इसको कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। इसको मैंने वैसे नहीं करा, सारी चीज़ें एज इट इज़ लिखनी है जैसे मैंने यहाँ पे लिखवाई है, ठीक है। बस एफ की जगह पी आता जाएगा, एफ की जगह पी पी आता जाएगा, बस और कोई फ़र्क नहीं है। और टो की जगह क्या आएगा, एल आएगा।
एफ पी से रिप्लेस कर देना, टॉ को एल से रिप्लेस कर देना, और कुछ नहीं करना, एज इट इज़ करना है। तो ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट हम चलेंगे conservation of momentum, angular momentum की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट हमारा होएगा कंजर्वेशन ऑफ ANGULAR MOMENTUM, तो वो कल करेंगे, ठीक है। Thank you for watching this video and keep sharing with your friends and also comment on the lecture, ठीक है। Thank you.